प्रदेश में यूरिया खाद की कमी को लेकर राजनीतिक घमासान शुरू हो गया है। डिफॉल्टर किसानों को यूरिया खाद नहीं मिलने की शिकायत पर इंदौर कलेक्टर निशांत वरवड़े ने आधे घंटे में एक्शन लेते हुए किसानों को नगद देकर यूरिया दिलाने के निर्देश जारी किए हैं। देखिए ये रिपोर्ट। दरअसल प्रदेश में किसान यूरिया खाद की किल्लत से परेशान हो रहे हैं। एक और जहां सीएम कमलनाथ ने उर्वरक मंत्री से फोन पर बात कर इस मामले में केंद्र सरकार से सहायता की गुहार लगाई है, तो वहीं Jyotiraditya scindia ने पत्र लिखकर मामले पर संज्ञान लिया है। इसी कड़ी में कांग्रेस के किसान नेता विधायक तुलसी सिलावट और विशाल पटेल इंदौर कलेक्टर से मुलाकात करने पहुंचे, जहां खाद के मुद्दे पर चर्चा की गई। वहीं डिफॉल्टर किसानों को यूरिया नहीं मिलने की शिकायत के बाद जिला कलेक्टर निशांत वरवड़े ने डिफॉल्टर किसानों को नगद में यूरिया दिलाने के आदेश जारी कर दिए हैं।
यूरिया जो है वो सोसाइटी के अंदर जहाँ था, जहाँ अवेलेबल है, वहाँ किसान सभी कर्ज में डूबे हुए हैं। किसान कहीं ना कहीं ओवरड्यू थे, उन लोगों को अभी तक कर्ज अगर वो लेने जाते थे या यूरिया खाद लेने जाते थे तो उनके हिसाब में कट लिया जाता था। तो हर एक व्यक्ति भयभीत था और प्राइवेट में भी यूरिया मिल नहीं रहा था। तो आज उनसे क्लियर ये बात हुई है, उन्होंने टोटल सभी सोसाइटियों में नगद भुगतान चालू करा दिया है कि नगद में आप जाके ले सकते हैं। जिनके मात जिसके सिर पर ऋण है वो व्यक्ति भी यूरिया ले सकता है और प्राइवेट व्यक्ति प्राइवेट भी आज से सप्लाई चालू कर रहे हैं। तो निश्चित तौर पर आते हुए समय में ये किल्लतें खत्म हो जाएगी।
बिल्कुल, यूरिया पूरे ज़िले में पर्याप्त मात्रा में है, जैसा कि सब जानते हैं। यूरिया तत्कालिक रूप से ही इसकी उपलब्धता हम लोग को सुनिश्चित करानी रहती है, क्योंकि पाँच से पंद्रह दिन बाद, बीस दिन बाद यूरिया की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। गेहूँ की फसल जो है वो ऑलरेडी डेढ़ फीट की हो चुकी है। आ, यूरिया के संबंध में ज़िले का जो हमारा समीक्षा होता है वो पर डे बेसिस पे हम लोग करते हैं। आज सवेरे हमारे पास में जो रिपोर्ट आई है जिसमें लगभग 1200 से 1300 एमटी हमारे पास में सिंगल लॉक डबल लॉक में पड़ा हुआ है और एक इफ्को की रैक हमको जो है कल मिल रही है जो लगभग 2300 एमटी की है। उसमें से लगभग 80 परसेंट हम लोग सरकारी सिस्टम में डालेंगे, 20 परसेंट हम प्राइवेट सिस्टम में डालेंगे। लगभग 700 से 800 मीट्रिक टन हमारे प्राइवेट जो हमारे खाद विक्रेता हैं उन तक ये ये खाद पहुंच जाएगी। तो इंदौर ज़िले में यूरिया का कोई संकट नहीं है। इंदौर ज़िले में सरकारी सिस्टम में पर्याप्त खाद है। प्राइवेट सिस्टम में खाद के लिए एक दिन का इंतजार करना पड़ेगा। कल रैक लगते ही ये प्राइवेट सिस्टम में भी खाद उपलब्ध हो जाएगी। और जो किसान हैं जो कि डिफ़ॉल्टर हैं उनको हमने कैश बेसिस पे यूरिया देने के लिए भी निर्देश जारी कर दिए हैं, जो आज से लागू भी हो गए।
गौरतलब है कि जिला प्रशासन के निर्देश के बाद जो डिफॉल्टर किसान नगद यूरिया नहीं ले पाते थे, अब उन्हें यूरिया मिल सकेगी। Bureau report, MP news, Indore.